इसे कह सकते हैं कि आग लगी है। पहुंची और आग पर काबू पा लिया आपको बता दे कि कुछ दिन पहले भी विस्व सरया बहुन में आग लगी थी और विपेसी पेपर लीक भी उसी समय हुआ था तो ऐसा कहा जा रहा था कि विपेसी का जो कोशन जो सत्य है जो सचाई है उसके छुपाने के लिए ऐसा कि बढ़ पर फिर से पटना के विस्व सरया बहुन में आग लगी की घंडा हो गई है और आखित क्या है कि बढ़ बार विस्व सरया में आग लग रहा है इसके पीशे का कारण ळाए पहले सुनियों धीकाणी का इस मामले पर क्या कुछ कहना है एक हम लोग आग बुझाए थे इसको अभी आंधी सब आई है तो सकता है कि थोड़ा सा फ्लेम कहीं पर हो और इस तरह की है कोई धुआ जैसा था और एक दो मिनिट में इसको शांद कर दिया गया है आग पर कावु पालिया गया है आग पर तो पालिया दिया जाए जो हमारे पास अब लेवुल है उसको दे दिया जाए कि कि किसी तरह की और इस तरह की कोई भी चीज नहीं तो और चिंता की बात है ना जो आप जानकारी ते रहे तो यह राणी बात ने कोई हरानी की बात नहीं लगए भाई इसको आग कैसे कह सकते हैं कि आग लगी है तो पिछ जो आई जब आग नहीं लगे तोर पर हम नोगने लाया है इसको कोई आग नहीं हम लोग तो इसको इस तरह के घटना को हम लोग तो अपने हैंड से कर लेते हैं लेकिन हमारा आई है जो फायर तो अभी भी हम यह रखूंगा यह थियात के तोर पर जदी कोई भी चीज़े जहां पर डिस्प्राय हटेगा तो रखेंगे कोई यह ऐसी नहीं है कि हाँ यह कोई आग लगी लेकिन आपकी ही दफ्टल करभी उन्हें ने कहा कि सिक्स फ्लोर पर आग लगी और उसको बुझा आग लगी इसको हम आग लगी कि घटना नहीं मान सकते हावा चला पुर्वा इसलिए कचड़ा में था इसलिए सुला गया था था थोड़ा बहु कुछ और ही है और यह दुबारा ऐसी घटना हो जाना यह कुछ और ही बया करता है बिहार से चुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए अब बने रहें लाइफ बिहार के साथ धन्यवाद करें